क्वेश्चन दिया है how many tautomers can you draw for the following diketone. ये diketone डला है, दो कीटो ग्रुप डले हुए हैं और इस diketone के कितने tautomer's पॉसिबल है, मतलब कितने इनॉल फॉर्म बनाए जा सकते हैं। भाई टॉटोमर में होता क्या है, कीटो फॉर्म इनॉल फॉर्म में कन्वर्ट होगा, इनॉल फॉर्म में इनॉल फॉर्म कीटो फॉर्म में कन्वर्ट होगा। यहाँ पर कीटो फॉर्म दिया है तो हम इनॉल फॉर्म के बारे में सोचेंगे। किसी भी कीटो फॉर्म का इनॉल फॉर्म तभी बनाया जा सकता है जिस कीटो फॉर्म में कीटो ग्रुप का जो नेक्स्ट कार्बन है, अगर उस अल्फा का नेक्स्ट कार्बन जिसे हम अल्फा कार्बन बोलते हैं, उस अल्फा कार्बन में अगर हाइड्रोजन प्रेजेंट है तो उस कीटो फॉर्म का इनॉल फॉर्म बनाया जा सकता है। ठीक है, जैसे अगर आप देखें यहाँ पे जो कीटो ग्रुप है इसका जो नेक्स्ट कार्बन है अल्फा कार्बन, ये अल्फा कार्बन बोलिए, यहाँ पर हाइड्रोजन प्रेजेंट है क्या, प्रेजेंट है। तो इनॉल फॉर्म आप यहाँ से भी बना सकते हैं, इनॉल फॉर्म आप यहाँ से भी बना, बना सकते हैं, बना सकते हैं, अच्छी बात है, क्योंकि अल्फा कार्बन में लगे हुए हाइड्रोजन को हम रिमूव कर सकते हैं। जब हाइड्रोजन रिमूव करेंगे तो सिस्टम में कॉन्जुगेशन आ जाता है और उसकी वजह से सिस्टम की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। नेक्स्ट वाला जो कीटो ग्रुप है तो ये आपका अल्फा कार्बन है, यहाँ पर अल्फा कार्बन है। अब मुझे ये बताइए कि जो अल्फा कार्बन है तो इस अल्फा कार्बन में हाइड्रोजन है क्या, नहीं। ठीक है, ये जो अल्फा कार्बन है इस कीटो ग्रुप पर जो नेक्स्ट अल्फा कार्बन है, इस अल्फा कार्बन में एक भी हाइड्रोजन नहीं है, क्योंकि इसने चार बॉन्ड ऑलरेडी शो करके रखे हैं। किसने, कार्बन ने। ठीक है, तो एक भी हाइड्रोजन नहीं है, मतलब इस कार्बन को यूज करके आप कभी भी यहाँ पर इनॉल फॉर्म नहीं बना सकते हैं। अल्फा कार्बन में लगा हुआ हाइड्रोजन मस्ट है। और ये हाइड्रोजन क्या होते हैं, रिप्लेसेबल होते हैं। रिमूव करने पर क्या होता है, जैसे मेरे पास में ये कंपाउंड डला हुआ है, डबल बॉन्ड हो गया, ठीक है, ये आपका ऐसे कुछ कर लिया, तो ये कार्बन अल्फा कार्बन हो गया, ये कार्बन अल्फा कार्बन हो गया, ठीक है। तो इस कार्बन से तो आप हाइड्रोजन रिमूव नहीं कर सकते, एक भी हाइड्रोजन है नहीं, तो यहाँ का इनॉल कंटेंट नहीं बनेगा। यहाँ पर क्या हाइड्रोजन है, क्या हाइड्रोजन है। अगर मैंने इस हाइड्रोजन को हटाया, हाइड्रोजन को हटाने पर यहाँ पे होगा नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे होगा पॉजिटिव चार्ज, क्या यहाँ पर कॉन्जुगेशन आ गया, आ गया कॉन्जुगेशन, डबल है सिंगल है नेगेटिव चार्ज, ठीक है ना भाई, डबल है सिंगल है नेगेटिव चार्ज आ गया, डबल सिंगल नेगेटिव चार्ज एक कॉन्जुगेटेड सिस्टम होता है। तो हाइड्रोजन निकालने पर कौन से हाइड्रोजन, अल्फा कार्बन में लगे हुए हाइड्रोजन हटाने पर कॉन्जुगे-, कॉन्जुगेशन जनरेट होता है और सिस्टम की स्टेबिलिटी बढ़ जाती है। ठीक है, तो मतलब क्या है कि इसमें जितने भी अल्फा हाइड्रोजन होंगे उतने ही tautomer's बन जाते हैं। कितने अल्फा हाइड्रोजन अकाउंट कर लेते हैं, यहाँ पे एक अल्फा कार्बन ये है, एक अल्फा कार्बन ये है, तो इस अल्फा कार्बन के पास में कितने हाइड्रोजन होने चाहिए, टू, टू होने चाहिए ना भाई, यहाँ पे टू हो जाएंगे। यहाँ पर तीन बॉन्ड शो करके रखा है तो यहाँ पर एक हाइड्रोजन होना चाहिए, तो टोटल कितने हो जाएंगे, ये थ्री हो जाएगा, थ्री। तो इसके टॉटोमर कितने हो जाएंगे, थ्री होने चाहिए। तो आंसर कौन सा होना चाहिए, C option is the right answer.